Hello students, welcome to MOS classes. आज हम सेवेंथ क्लास इंग्लिश NCERT के बुक Honeycomb के chapter two a gift of chappals के क्वेश्चंस एंड आंसर्स को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे comprehension check page number 22। Question number one में हमसे कहा गया है, what is the secret that Meena shares with Mridu in the backyard? यानी कि घर की बैक साइड में मीना ने मृदु के साथ कौन सा सीक्रेट शेयर किया। इसे आप ऐसे भी कह सकते हैं कि घर की बैक साइड में मीना ने मृदु को क्या बताया। तो इसका आंसर है, the secret that Meena shares with Mridu is the news of finding a kitten. यानी कि मीना ने मृदु को जो सीक्रेट बताया था वो सीक्रेट ये था कि उन्हें एक बिल्ली का बच्चा मिला था। It was kept in the backyard. Backyard का मतलब होता है घर की बैक साइड, और उस बिल्ली के बच्चे को उन्होंने घर की बैक साइड में रखा था। सेकंड क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है, how does Ravi get milk for the kitten? यानी कि रवि बिल्ली के बच्चे के लिए दूध कैसे लेकर आता है। तो इसका आंसर है, Ravi takes a glass of milk to feed the kitten. यानी कि रवि बिल्ली के बच्चे के लिए ग्लास में दूध लेता है। When Pati catches him with the glass of milk, he convinces her by saying that he is hungry. और जब पाती रवि को दूध के ग्लास के साथ पकड़ लेती है तो वो पाती को समझा लेता है, मना लेता है ये कहकर कि वो भूखा है। कन्विंस का मतलब होता है राजी कर लेना, समझा लेना। He even drinks some milk to show. और पाती को ये दिखाने के लिए कि ये दूध रवि ने अपने लिए ही लिया है, रवि थोड़ा सा दूध पी भी लेता है। Then he comes to the kitten with the tumbler and pours milk into the coconut shell. और फिर रवि टम्बलर लेकर यानी कि ग्लास लेकर बिल्ली के बच्चे के पास आता है और कोकोनट शेल में दूध डाल देता है। कोकोनट शेल का मतलब होता है नारियल की जो हार्ड कवरिंग होती है उसके अंदर रवि दूध डाल देता है ताकि बिल्ली का बच्चा उस दूध को पी सके। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे पूछा गया है, who does he say the kitten's ancestors are? Do you believe him? यहाँ पर ही का मतलब है रवि, और हमें यह बताना है कि रवि बिल्ली के बच्चे का पूर्वज किसे बताता है। यानी कि रवि को बिल्ली का जो बच्चा मिला था, रवि के अनुसार बिल्ली के उस बच्चे का पूर्वज कौन है।
और जो भी रवि कहता है, क्या आप उस पर विश्वास करते हैं? तो इसका आंसर है he says that the kitten's ancestor is the Mahabalipuram Rishi cat. यानी कि रवि ये कहता है कि महाबलीपुरम की ऋषि कैट बिल्ली के इस बच्चे की पूर्वज है। और उसके बाद हम लिखेंगे no I don't believe him, यानी रवि जो भी कहता है मैं उस पर विश्वास नहीं करता हूं, क्योंकि इस बात का कोई प्रूफ नहीं है, कोई सबूत नहीं है कि महाबलीपुरम की ऋषि कैट ही बिल्ली के इस बच्चे की पूर्वज है। क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे कहा गया है Ravi has a lot to say about M P Punai, यानी कि रवि के पास एम पी पुनई के बारे में कहने के लिए बहुत कुछ है। याद रखिएगा स्टूडेंट्स, एम पी पुनई बिल्ली के बच्चे का नाम है। This shows that, अब क्योंकि रवि के पास एम पी पुनई के बारे में कहने के लिए बहुत कुछ है, ये किस चीज को दिखाता है? और इसके लिए यहां पर हमें चार ऑप्शंस दिए गए हैं। फर्स्ट ऑप्शन है he is merely trying to impress Mridu, यानी कि बिल्ली के बच्चे के बारे में इतना सारा बोलकर रवि केवल मृदु को इंप्रेस करना चाहता था। मियरली का मतलब होता है केवल। सेकंड ऑप्शन है his knowledge of history is sound, यानी कि रवि एमपी पुनई के बारे में यानी बिल्ली के बच्चे के बारे में इतना सारा बोलता है, इससे हमें यह पता चलता है कि उसकी इतिहास की जानकारी बहुत अच्छी है। यहाँ पर साउंड का मतलब म्यूजिक या आवाज नहीं है स्टूडेंट्स, यहाँ पर साउंड का मतलब है बेटर, गुड। थर्ड ऑप्शन है he has a rich imagination, यानी कि रवि की कल्पना शक्ति बहुत ज्यादा है, यानी कि रवि बहुत ज्यादा कल्पना कर सकता है और कहानियां भी बना सकता है। और फोर्थ ऑप्शन है he is an intelligent child, यानी कि रवि बहुत ही इंटेलिजेंट बच्चा है, समझदार बच्चा है। और उसके बाद हमसे पूछा गया है which of these statements do you agree और डिसएग्री टू, यानी कि यहाँ पर रवि के बारे में जो हमें बातें कही गई हैं, हम इनमें से किन बातों के साथ एग्री हैं और किन बातों के साथ डिसएग्री हैं, यानी कि इनमें से कौन सी बातों के साथ हम सहमत हैं और कौन सी बातों के साथ हम असहमत हैं। याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि इस क्वेश्चन का अलग-अलग स्टूडेंट्स अलग-अलग आंसर दे सकते हैं, क्योंकि जिस स्टेटमेंट के साथ हम एग्री होते हैं हो सकता है कि दूसरा स्टूडेंट उस स्टेटमेंट के साथ एग्री ना हो।
तो इसके आंसर में हम लिखेंगे I agree to the following statements, यानी कि अब हम वो स्टेटमेंट्स देखेंगे जिनसे हम एग्री करते हैं। तो यहाँ पर हमने फर्स्ट स्टेटमेंट लिखी है और थर्ड स्टेटमेंट लिखी है, यानी कि हम फर्स्ट स्टेटमेंट से और थर्ड स्टेटमेंट से एग्री करते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट है he is merely trying to impress Mridu, यानी कि रवि मृदु को इंप्रेस करने की कोशिश कर रहा था, मृदु को प्रभावित करने की कोशिश कर रहा था। और थर्ड स्टेटमेंट है he has a rich imagination, यानी रवि की काल्पनिक शक्ति बहुत अच्छी है, रवि बहुत अच्छी कल्पना कर सकता है और अच्छी कहानियां बना सकता है। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमसे पूछा गया है what was the noise that startled Mridu and frightened Mahendran, यानी कि वह कौन सी आवाज थी, वह कौन सा शोर था जिससे मृदु चौंक गई और महेंद्रन यानी कि बिल्ली का बच्चा डर गया। तो इसका आंसर है a creaking sound from the window startled Mridu and frightened Mahendran, यानी कि खिड़की से एक तीखी कर्कश आवाज आई जिससे मृदु चौंक गई और महेंद्रन डर गया। It was the sound of violin that Lalli was learning to play, और ये आवाज उस वायलिन की थी जो लल्ली बजाना सीख रही थी। अब हम देखेंगे comprehension check page number 28। Question number 1 में हमसे कहा गया है the music master is making lovely music, यानी कि म्यूजिक मास्टर बहुत बढ़िया म्यूजिक बजा रहा है, बहुत प्यारा म्यूजिक बजा रहा है। Read aloud the sentence in the text that expresses this idea, यानी कि हमें चैप्टर में से वो सेंटेंस पढ़ना है जिससे हमें ये पता चलता है कि म्यूजिक मास्टर बहुत बढ़िया म्यूजिक बजा रहा है। तो इसके आंसर में हम लिखेंगे the sentence in the text that expresses this idea is. अब हम वो सेंटेंस देखेंगे जिससे हमें ये पता चलता है कि म्यूजिक मास्टर बहुत बढ़िया म्यूजिक बजा रहा है, और वो सेंटेंस है the music master's notes seemed to float up and settle perfectly into the invisible tracks of the melody. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जैसे पटरी पर ट्रेन बहुत स्मूथली दौड़ती है, बिना किसी रुकावट के दौड़ती है, वैसे ही म्यूजिक मास्टर के जो नोट्स है यानी कि म्यूजिक मास्टर के जो सुर है वो मेलोडी के ट्रैक्स पर यानी कि मधुरता के ट्रैक पर स्मूथली दौड़ रहे हैं, बिना किसी रुकावट के दौड़ रहे हैं। यानी कि म्यूजिक मास्टर का जो संगीत है, म्यूजिक मास्टर का जो म्यूजिक है वो बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही सुरीला है।
अगर आप इस चैप्टर को डिटेल में समझना चाहते हैं स्टूडेंट्स, तो हम आपको सजेस्ट करेंगे कि आप MOS class 7th English की इस चैप्टर की रीडिंग वीडियो को जरूर देखें। उस वीडियो में हमने बहुत डिटेल में इस चैप्टर को आपके लिए एक्सप्लेन किया है। सेकंड क्वेश्चन में हमसे कहा गया है, had the beggar come to Rukumani's house for the first time? यानी कि क्या भिखारी रुकुमनी के घर पहली बार आया था? Give reasons for your answer. और आपको अपने आंसर का रीजन भी देना है। तो इसका आंसर है no, it was not the first visit of the beggar to Rukumani's house because Pati said to Tapi that he had been coming to their house every day for the past 1 week. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि ये पहली बार नहीं था जब भिखारी रुकुमनी के घर आया था। और ये हमें यहां से पता चलता है कि पाती ने तापी से कहा था कि ये भिखारी उनके घर पिछले एक हफ्ते से हर रोज आ रहा था। क्वेश्चन नंबर 3 में हमसे कहा गया है, a sharp V shaped line had formed between her eyebrows. What does it suggest to you about Rukumani's mood? इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि रुकुमनी की आईब्रोज के बीच में वी शेप की लाइन बन गई थी। इससे आपको रुकुमनी के मूड के बारे में क्या पता चलता है? अगर आपने इस चैप्टर की रीडिंग वीडियो को देखा है स्टूडेंट्स, तो उसमें हमने आपको ये बताया था कि रुकुमनी की आईब्रोज के बीच में जो वी शेप की लाइन बन गई थी, इससे हमें ये पता चलता है कि रुकुमनी बहुत गुस्से में थी। अब देखिए इसके आंसर में भी यही लिखा है, it suggests that she was getting angry, यानी कि इससे हमें यह पता चलता है कि रुकुमनी को गुस्सा आ रहा था। अब हम देखेंगे working with the text, page number 29। Question number 1 में हमसे कहा गया है कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसेस। इस क्वेश्चन में हमें कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं स्टूडेंट्स, और वो सेंटेंसेस इनकम्प्लीट है और हमें उन इनकम्प्लीट सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है। फर्स्ट पार्ट में हमें दिया गया है Ravi compares Lalli's playing the violin to dash, यानी कि लल्ली के वायलिन बजाने को रवि किससे कंपेयर करता है? तो यहां पर हम लिखेंगे डीरेलिंग ऑफ द ट्रेन। और अब हम इसे ऐसे पढ़ेंगे, Ravi compares Lalli's playing the violin to derailing of the train. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि रवि ये कहता है कि लल्ली इस तरह से वायलिन बजाती है जैसे कि ट्रेन पटरी से उतर गई हो, यानी कि लल्ली बेसुरा वायलिन बजाती है, लल्ली अच्छा वायलिन नहीं बजाती है।
सेकेंड पार्ट में हमें दिया गया है trying to hide beneath the tray of chillies Mahendran dash. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जब महेंद्रन यानी कि बिल्ली का बच्चा छुपने के लिए मिर्ची की प्लेट के नीचे चला गया था तो क्या हुआ था? तो इसके आंसर में हम लिखेंगे tipped a few chillies over himself. और अब हम इसे ऐसे पढ़ेंगे, trying to hide beneath the tray of chillies Mahendran tipped a few chillies over himself. यानी कि जब महेंद्रन छुपने के लिए मिर्ची की ट्रे के नीचे चला गया था तो उसने कुछ मिर्ची अपने ऊपर गिरा ली, यानी कि कुछ मिर्ची बिल्ली के बच्चे के ऊपर गिर गई। थर्ड पार्ट में हमसे कहा गया है the teacher played a few notes on his violin and Lalli dash. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जब म्यूजिक टीचर ने अपने वायलिन पर कुछ नोट्स बजाए, कुछ सुर बजाए, तो लल्ली ने क्या किया? तो इसके आंसर में हम लिखेंगे stumbled behind him on her violin. और अब हम इसे ऐसे पढ़ेंगे, the teacher played a few notes on his violin and Lalli stumbled behind him on her violin. यानी कि जब म्यूजिक टीचर ने अपने वायलिन पर कुछ नोट्स बजाए, कुछ सुर बजाए, तो उसके पीछे लल्ली ने अपने वायलिन को लड़खड़ाते हुए बजाया, यानी कि लल्ली ने अच्छा वायलिन नहीं बजाया। फोर्थ पार्ट में हमसे कहा गया है the beggar said that the kind ladies of the household dash. यहाँ पर भिखारी ये बताना चाहता है कि घर की दयालु महिलाओं ने उसकी मदद कैसे की। तो इसके आंसर में हम लिखेंगे kept his body and soul together on their generosity for a whole week. और अब हम इसे ऐसे पढ़ेंगे, the beggar said that the kind ladies of the household kept his body and soul together on their generosity for a whole week. यहाँ पर भिखारी घर की दयालु महिलाओं के बारे में ये कहता है कि उनकी दया के कारण ही वो एक हफ्ते तक अपना पेट पाल सका, यानी कि रुकुमनी के घर से भिखारी को एक हफ्ते तक खाना मिलता रहा। Kept his body and soul together का मतलब है जिंदा रहना, बचे रहना, यानी कि रुकुमनी के घर से एक हफ्ते से जो खाना भिखारी को मिल रहा था उसी की वजह से वो बचा हुआ था, जिंदा था। फिफ्थ पार्ट में हमसे कहा गया है after the lesson was over the music teacher asked Lalli if dash. यानी कि म्यूजिक क्लास खत्म होने के बाद म्यूजिक टीचर ने लल्ली से क्या पूछा?
तो इसके आंसर में हम लिखेंगे she had seen his chappals. और अब हम इसे ऐसे पढ़ेंगे। After the lesson was over the music teacher asked Rarri if she had seen his chappals. यानी कि म्यूजिक लेसन खत्म होने के बाद म्यूजिक टीचर ने रर्री से ये पूछा कि क्या रर्री ने उसकी चप्पल्स देखी हैं। क्वेश्चन नंबर टू में हमसे पूछा गया है describe the music teacher as seen from the window. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जब बच्चों ने म्यूजिक टीचर को खिड़की से देखा तो म्यूजिक टीचर कैसा दिख रहा था, यानी कि हमें ये बताना है कि म्यूजिक टीचर कैसा दिखता था। तो इसके आंसर में हम लिखेंगे the music teacher had the bony figure, यानी कि म्यूजिक टीचर का शरीर पतला था। He had a mostly bald head with a fringe of old black hair falling on his ears and old fashioned tuft. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि म्यूजिक टीचर लगभग गंजा था, सिर्फ किनारे पर कुछ बाल थे जिनमें तेल लगा हुआ था और ये बाल उसके कानों पर लटके हुए थे और उसकी पुराने फैशन वाली चोटी थी। A gold chain gleamed around his leathery neck, यानी कि उसके चमड़े जैसी पतली गर्दन में उसकी गोल्ड चैन चमक रही थी। He wore a diamond ring on his hand, और उसके हाथ में हीरे की एक अंगूठी भी थी। क्वेश्चन नंबर थ्री के फर्स्ट पार्ट में हमसे पूछा गया है what makes Mridu conclude that the beggar has no money to buy chappals. यानी कि मृदु ने यह अनुमान कैसे लगाया कि भिखारी के पास चप्पल्स खरीदने के लिए पैसे नहीं हैं। तो इसका आंसर है Mridu concludes that the beggar has no money to buy chappals because his feet were blistered as he moved on bare feet in the hot summer also. यानी कि जब मृदु ने देखा कि भिखारी के पैरों में छाले पड़ गए हैं क्योंकि वो इतनी गर्मी में भी नंगे पैर चल रहा था, बिना चप्पलों के चल रहा था, तब मृदु ने यह अनुमान लगाया कि भिखारी के पास चप्पल्स खरीदने के लिए पैसे नहीं हैं। सेकंड पार्ट में हमसे पूछा गया है what does she suggest to show her concern. Concern का मतलब होता है चिंता, यानी कि भिखारी के पैरों में छाले देखकर मृदु को चिंता हो जाती है, फिक्र हो जाती है। और हमें यह बताना है कि मृदु मीना और रवि को ऐसा क्या कहती है जिससे हमें यह पता चलता है कि मृदु भिखारी के लिए चिंतित थी।
तो इसका आंसर है she suggests that an old pair of chappals should be given to him. यानी कि मृदु रवि और मीना को ये कहती है कि हमें भिखारी को पुरानी चप्पलें देनी चाहिए। यानी कि अगर घर में पुरानी चप्पलें हैं तो उन पुरानी चप्पलों को हमें भिखारी को देना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फोर में हमसे कहा गया है, have you children, she began and then seeing they were curiously quiet went on more slowly, seen anyone lurking around the veranda. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि रुकुमनी बच्चों से पूछना शुरू करती है कि क्या तुम बच्चों ने, और फिर वो देखती है कि बच्चे जरूरत से ज्यादा शांत है, तो उसके बाद रुकुमनी थोड़ा सा धीमे बोलती है कि क्या तुमने किसी को बरामदे में घुसते हुए या बरामदे के आसपास घूमते हुए देखा है। अब इसी से रिलेटेड फर्स्ट क्वेश्चन है, what do you think Rukumani really wanted to ask? यानी कि आपको क्या लगता है कि पहले रुकुमनी क्या पूछना चाहती थी? तो इसका आंसर है Rukumani actually wanted to ask the children if they had seen the music master's chappals. यानी कि रुकुमनी बच्चों से ये पूछना चाहती थी कि क्या उन्होंने म्यूजिक मास्टर की चप्पलों को देखा था। और सेकंड पार्ट हमसे पूछा गया है, why did she change her question? यानी कि रुक्मणी ने अपना क्वेश्चन क्यों बदल दिया, अपना प्रश्न क्यों बदल दिया? तो इसका आंसर है she changed her question because she thought it was children's mischief. यानी कि रुक्मणी ने अपना क्वेश्चन इसलिए बदल दिया क्योंकि रुक्मणी को लगा कि ये बच्चों की शरारत है। थर्ड पार्ट में हमसे पूछा गया है what did she think had happened? यानी कि हमें यह बताना है कि रुक्मणी को क्या लगा कि क्या हुआ है। तो इसका आंसर है she thought that children had given it to someone. यानी रुक्मणी को यह लगा कि बच्चों ने म्यूजिक मास्टर की चप्पलें किसी को दे दी हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में हमसे कहा गया है on getting Gopu Mama's chappals the music teacher tried not to look too happy, why? इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि गोपू मामा की चप्पलें मिलने पर म्यूजिक टीचर ने अपनी खुशी किसी को नहीं दिखाई, क्यों? इसे आप ऐसे भी याद रख सकते हैं स्टूडेंट्स कि जब गोपू मामा की नई चप्पलें म्यूजिक टीचर को दे दी गई तो म्यूजिक टीचर बहुत खुश हुआ, लेकिन म्यूजिक टीचर ने अपनी खुशी किसी को नहीं दिखाई, क्यों? तो इसका आंसर है on getting new chappals the music teacher was really happy. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि नई चप्पलें मिलने पर म्यूजिक टीचर बहुत खुश था।
But he did not show it लेकिन म्यूज़िक टीचर ने अपनी खुशी किसी को नहीं दिखाई। He did not want to expose his greed greed का मतलब होता है लालच और एक्सपोज का मतलब होता है दिखाना। यानी कि म्यूज़िक टीचर किसी को भी ये नहीं दिखाना चाहता था कि पुरानी चप्पलों की जगह नई चप्पलें मिलने पर वो बहुत खुश था। सिक्स क्वेश्चन में हमसे कहा गया है on getting a gift of chappals the beggar vanished in a minute why was he in such a hurry to leave इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि चप्पल मिलने पर भिखारी एक मिनट में वहाँ से गायब हो गया। और हमें यह बताना है कि भिखारी को वहाँ से चले जाने की इतनी जल्दी क्यों थी? तो इसका आंसर है on getting a gift of chappals the beggar vanished in a minute because he needed them badly इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि चप्पल मिलने पर भिखारी वहाँ से एक मिनट में गायब हो गया क्योंकि भिखारी को उन चप्पलों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। He feared that the chappals might be taken back from him और भिखारी को यह डर था कि वो चप्पलें उससे वापस ले ली जाएँगी। So he left the house in a hurry इसलिए भिखारी घर से जल्दी से निकल गया, जल्दी से चला गया। सेवेंथ क्वेश्चन में हमसे कहा गया है walking towards the kitchen with Mridu and Meena Rukumani began to laugh इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि मृदु और मीना के साथ किचन में जाते समय रुकुमनी हंसने लगी। What made her laugh और हमें यह बताना है कि रुकुमनी क्यों हंसने लगी। तो इसका आंसर है Rukumani laughed to think how Gopu Mama would react to know that his slippers had been given away to the music master. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि रुकुमनी ये सोचकर हंसने लगी कि गोपू मामा कैसे रिएक्ट करेंगे जब उन्हें यह पता चलेगा कि उनकी चप्पलें म्यूज़िक मास्टर को दे दी गई हैं। अब हम देखेंगे working with language page number thirty. Question number one में हमसे कहा गया है रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस यहाँ पर हमें कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं और हमें कहा गया है कि हमें इन सेंटेंसेस को रीड करना है। ए पार्ट में हमसे कहा गया है if she knows we have a cat Pati will leave the house यहाँ पर शी का मतलब है पाती। इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि अगर पाती को पता चलता है कि हमारे पास बिल्ली है तो पाती घर छोड़कर चली जाएगी।
बी पार्ट में हमसे कहा गया है she won't be so upset if she knows about the poor beggar with sores on his feet. यहाँ पर शी का मतलब है रुकुमनी, और इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि रुकुमनी इतना परेशान नहीं होती अगर उसे पता होता कि भिखारी के पैरों में छाले पड़ गए थे। सी पार्ट में हमें दिया गया है if the chappals do fit will you really not mind. ये लाइन चैप्टर में रवि ने रुकुमनी से कही थी, यानी कि अपनी मदर से कही थी कि अगर मेरी चप्पलें भिखारी के पैरों में फिट आ जाती तो क्या तुम नाराज ना हो जाती। याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि इफ का मतलब होता है अगर, और इफ दो सेंटेंसेस को जोड़ने के काम आता है। अगर आपके पास दो सेंटेंसेस हैं और आप दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बनाना चाहते हैं तो इफ का यूज करके आप दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बना सकते हैं। इन तीनों सेंटेंसेस में भी आप देख सकते हैं कि दो पार्ट्स हैं। पहले सेंटेंस में पहला पार्ट है इफ से लेकर कैट तक और दूसरा पार्ट है पाती से लेकर हाउस तक, यानी कि यहां पर दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बनाया गया है और दोनों सेंटेंसेस को इफ के द्वारा जोड़ा गया है। दूसरे सेंटेंस में आप देख सकते हैं पहला पार्ट है शी से लेकर अपसेट तक और दूसरा पार्ट है इफ से लेकर फीट तक। यहाँ पर भी इफ का यूज करके दो सेंटेंसेस को जोड़ा गया है और एक सिंगल सेंटेंस बनाया गया है। तीसरे सेंटेंस में आप देख सकते हैं पहला पार्ट है इफ से लेकर फिट तक और दूसरा पार्ट है विल से लेकर माइंड तक। यहाँ पर भी इफ का यूज करके दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बनाया गया है। अब देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमसे यही कहा गया है, notice that each sentence consists of two parts, यानी कि इन तीनों सेंटेंसेस में टू पार्ट्स हैं। The first part begins with if, और फर्स्ट पार्ट शुरू होता है इफ से। हालांकि यहां पर आप देख सकते हैं कि सेकंड सेंटेंस में इफ बीच में आया है, यानी कि if sentence की स्टार्टिंग में भी आ सकता है और सेंटेंस के बीच में भी आ सकता है। It is known as if clause. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि इफ को हम if clause भी कहते हैं, जो दो सेंटेंसेस को जोड़ने का काम करता है। उसके बाद हमसे कहा गया है rewrite each of the following pairs of sentences as a single sentence. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि हमें हर पार्ट में दो सेंटेंसेस दिए गए हैं और हमें उन दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बनाना है। और उसके बाद हमसे कहा गया है use if at the beginning of the sentence.
यानी कि इफ़ का यूज़ करके हमें दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बनाना है और इफ़ का यूज़ हमें सेंटेंस की स्टार्टिंग में करना है। यहाँ पर हमें दो एग्जाम्पल्स भी दिए गए हैं। पहला एग्जाम्पल है walk fast you will catch the bus. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स, तेज चलो तुम बस को पकड़ लोगे। यहाँ पर टू सेंटेंसेस है, यानी कि यहाँ पर दो सेंटेंस है और हमें इफ़ का यूज़ करके इन दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बनाना है। तो इसका आंसर हमें दिया गया है if you walk fast you will catch the bus. और इसका मतलब यह है स्टूडेंट्स कि अगर तुम तेज चलते हो तो तुम बस को पकड़ लोगे। अब देखिए इफ़ का यूज़ करके यहाँ पर दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बन गया है। एक बात और याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर दो सेंटेंसेस थे और यहाँ पर एक सेंटेंस है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वॉक फास्ट के बाद फुल स्टॉप है, यानी कि वॉक फास्ट के बाद एक सेंटेंस खत्म हो गया और दूसरा सेंटेंस स्टार्ट हो गया। जबकि यहाँ पर बीच में कहीं कोई फुल स्टॉप नहीं है, सीधा एंड में ही फुल स्टॉप है, यानी कि अब ये सिंगल सेंटेंस है। सेकेंड एग्जाम्पल हमें दिया गया है don't spit on the road you will be fined. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि रोड पर मत थूको, तुम्हें जुर्माना लग जाएगा। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि दो सेंटेंसेस हैं क्योंकि यहाँ पर बीच में फुल स्टॉप है। और अब इफ़ का यूज़ करके इन दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बनाना है। तो इसका आंसर यहाँ पर हमें दिया गया है if you spit on the road you will be fined. और इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि अगर तुम रोड पर थूकते हो तो तुम्हें जुर्माना लग जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक सिंगल सेंटेंस है क्योंकि फुल स्टॉप एंड में आया है। फ़र्स्ट पार्ट में हमें दिया गया है don't tire yourself now you won't be able to work in the evening. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें दो सेंटेंसेस दिए गए हैं। पहला सेंटेंस है don't tire yourself now और दूसरा सेंटेंस है you won't be able to work in the evening. Now का मतलब है अभी और टायर का मतलब है थकाना, और इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि अभी अपने आप को मत थकाओ, तुम शाम में काम नहीं कर पाओगे, यानी कि तुम इवनिंग में काम नहीं कर पाओगे। अब हमें इफ़ का यूज़ करके इन दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बनाना है और इफ़ का यूज़ हमें सेंटेंस की स्टार्टिंग में करना है। तो इसका आंसर हम लिखेंगे if you tire yourself now you won't be able to work in the evening.
इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि अगर तुम अभी खुद को थका लेते हो तो तुम इवनिंग में काम नहीं कर पाओगे, तुम शाम को काम नहीं कर पाओगे। तो इस तरह से इफ़ का यूज़ करके हमने दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बना लिया है। सेकंड पार्ट में हमें दिया गया है study regularly you will do well in the examination. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि रेगुलरली स्टडी करो, रेगुलरली पढ़ाई करो, तुम एग्ज़ाम में अच्छा कर लोगे। अब हम इफ़ का यूज़ करके इन दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बनाएँगे। तो इसका आंसर हम लिखेंगे if you study regularly you will do well in the examination. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि अगर तुम रेगुलरली स्टडी करोगे, रेगुलर पढ़ाई करोगे, तो तुम एग्जामिनेशन में अच्छा कर लोगे। थर्ड पार्ट में हमें दो सेंटेंसेस दिए गए हैं, work hard you will pass the examination in the first division. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स, मेहनत करो, तुम एग्जामिनेशन फर्स्ट डिवीजन में पास कर लोगे। अब हमें इफ़ का यूज करके इन दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बनाना है। तो इसका आंसर हम लिखेंगे if you work hard you will pass the examination in the first division. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि अगर तुम मेहनत करते हो तो तुम एग्जामिनेशन फर्स्ट डिवीजन में पास कर लोगे। फोर्थ पार्ट में हमें दो सेंटेंसेस दिए गए हैं, be polite to people they will also be polite to you. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि लोगों के साथ विनम्र रहो, लोग भी तुम्हारे साथ विनम्र रहेंगे। अब हम इफ़ का यूज करके इन दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बनाएँगे। तो इसका आंसर हम लिखेंगे if you are polite to the people they will also be polite to you. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि अगर तुम लोगों के साथ विनम्र हो तो लोग भी तुम्हारे साथ विनम्र रहेंगे। फिफ्थ पार्ट में हमें दो सेंटेंसेस दिए गए हैं, don't tease the dog it will bite you. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स, कुत्ते को मत छेड़ो, वो तुम्हें काट लेगा। अब हम इफ़ का यूज करके इन दो सेंटेंसेस को जोड़कर एक सिंगल सेंटेंस बनाएँगे। तो इसका आंसर हम लिखेंगे if you tease the dog it will bite you. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि अगर तुम कुत्ते को छेड़ते हो तो वो तुम्हें काट लेगा। क्वेश्चन नंबर टू में हमसे कहा गया है fill in the blanks in the following paragraph. इस क्वेश्चन में हमें एक पैराग्राफ दिया गया है और उस पैराग्राफ में हमें कुछ ब्लैंक स्पेसेस दिए गए हैं और उन ब्लैंक स्पेसेस के साथ हमें ब्रैकेट में वर्ड्स दिए गए हैं और हमें उन वर्ड्स का यूज करके इन ब्लैंक स्पेसेस को फिल करना है।
इस क्वेश्चन में एक तो हमें टेंसेस का ध्यान रखना है और correct form of verb use करनी है, यानी कि जो वर्ड हमें यहाँ पर दिए गए हैं इनकी करेक्ट फॉर्म हमें यूज करनी है। तो यहाँ पर जो पैराग्राफ हमें दिया गया है वो है टुडे is Sunday, आज संडे है। I am wondering whether I should stay at home और गो आउट। इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि आज संडे है और मैं इस दुविधा में हूं, इस उलझन में हूं कि क्या आज मैं घर पर ठहरूं या बाहर जाऊं। If I dash go out, यह ब्रैकेट में हमें गो दिया गया है और इस गो का यूज करके ही हमें इस ब्लैंक स्पेस को फिल करना है। I dash miss the lovely Sunday lunch at home. If I dash stay for lunch, I dash miss the Sunday film showing at Archana theatre. I think I will go out and see the film only to avoid getting too fat. अब हम आपको बताएंगे स्टूडेंट्स कि ब्लैंक स्पेसेस में क्या फिल करना है और हम इस पूरे पैराग्राफ की हिंदी भी समझेंगे। अब ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स कि यहां पर गो आएगा, यहां पर शैल मिस आएगा, यहां पर स्टे आएगा और यहां पर शैल मिस आएगा। अब हमें कैसे पता चलेगा स्टूडेंट्स कि यहां पर ब्लैंक स्पेसेस में इन वर्ड्स की कौन सी फॉर्म यूज होगी? तो इसके लिए टेंसेस की नॉलेज होना जरूरी होता है। अब इस वीडियो में तो टेंसेस के बारे में समझाना पॉसिबल नहीं है, लेकिन हम जल्द ही इंग्लिश ग्रामर का एक चैनल स्टार्ट करेंगे जिसमें हम आपको टेंसेस के बारे में डिटेल में समझाएंगे। अब हम इस पैराग्राफ की हिंदी समझते हैं। टुडे is Sunday, आज संडे है। I am wondering whether I should stay at home और गो आउट। और मैं इस उलझन में हूं, इस दुविधा में हूं कि क्या मैं घर पर रुकूं या बाहर जाऊं। If I go out I shall miss the lovely Sunday lunch at home. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि अगर मैं बाहर जाता हूं तो मैं घर पर संडे के बढ़िया लंच को मिस कर दूंगा। If I stay for lunch I shall miss the Sunday film showing at Archana theatre. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि अगर मैं लंच के लिए घर पर रुकता हूं तो मैं संडे की वो फिल्म मिस कर दूंगा जो अर्चना थिएटर पर दिखाई जा रही है। I think I shall go out and see the film only to avoid getting too fat. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि मुझे लगता है कि मुझे फिल्म देखने जाना चाहिए ताकि मैं मोटा ना हो जाऊं। इसे आप ऐसे भी कह सकते हैं कि मुझे लगता है कि मैं फिल्म देखने जाऊंगा ताकि मैं मोटा ना हो जाऊं, क्योंकि अगर मैं घर पर रहूंगा तो ज्यादा खाऊंगा।
क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे कहा गया है complete each sentence below by appropriately using any one of the following. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि इस क्वेश्चन में हमें कुछ इनकम्प्लीट सेंटेंसेस दिए गए हैं और हमें उन इनकम्प्लीट सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है। और सेंटेंसेस को कंप्लीट करने के लिए यहाँ पर हमें तीन ऑप्शंस दिए गए हैं और हमें सही सेंटेंस के साथ सही ऑप्शन का यूज करना है। जैसे कि पहला ऑप्शन है if you want to. If you want to का मतलब होता है अगर तुम चाहते हो। दूसरा ऑप्शन है if you don't want to, इसका मतलब होता है अगर तुम नहीं चाहते हो। थर्ड ऑप्शन है if you want him to, इसका यह मतलब है कि अगर तुम उससे चाहते हो। फर्स्ट पार्ट में हमें दिया गया है don't go to the theatre dash. अब इन तीन ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन हम यहां पर यूज करेंगे? तो इसके आंसर में यहां पर हम लिखेंगे if you don't want to. अब हम इसको ऐसे पढ़ेंगे students, don't go to the theatre if you don't want to, यानी कि थिएटर मत जाओ अगर तुम नहीं जाना चाहते। इसे आप ऐसे भी कह सकते हैं अगर तुम नहीं चाहते तो थिएटर मत जाओ। सेकंड पार्ट में हमें दिया गया है he will post your letter dash. तो इसके आंसर में यहां पर हम लिखेंगे if you want him to. अब हम इसे ऐसे पढ़ेंगे he will post your letter if you want him to. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि वो तुम्हारा लेटर पोस्ट कर देगा अगर तुम उससे लेटर पोस्ट कराना चाहते हो। इसे आप ऐसे भी कह सकते हैं कि अगर तुम उससे लेटर पोस्ट कराना चाहते हो तो वो तुम्हारा लेटर पोस्ट कर देगा। लेटर को पोस्ट करने का मतलब होता है लेटर को लेटर बॉक्स में डालना। थर्ड पार्ट में हमें दिया गया है please use my pen dash. तो इसके आंसर में यहां पर हम लिखेंगे इफ यू वांट टू। और अब हम इसे ऐसे पढ़ेंगे please use my pen if you want to. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि तुम मेरा पेन यूज कर सकते हो अगर तुम यूज करना चाहते हो। इसे आप ऐसे भी कह सकते हैं कि अगर तुम चाहते हो तो मेरा पेन यूज कर सकते हो। फोर्थ पार्ट में हमसे कहा गया है he will lend you his umbrella dash. तो इसके आंसर में यहां पर हम लिखेंगे if you want him to.
अब हम इसे ऐसे पढ़ेंगे, He will lend you his umbrella if you want him to. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि वो तुम्हें अपना अम्ब्रेला उधार दे देगा अगर तुम उससे चाहते हो। इसे आप ऐसे भी कह सकते हैं कि अगर तुम उससे अम्ब्रेला उधार लेना चाहते हो तो वो तुम्हें अपना अम्ब्रेला उधार दे देगा। फिफ्थ पार्ट में हमें दिया गया है my neighbour Ramesh will take you to the doctor dash. तो इसके आंसर में यहां पर हम लिखेंगे if you want him to. अब हम इसे ऐसे पढ़ेंगे, my neighbour Ramesh will take you to the doctor if you want him to. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि मेरा पड़ोसी रमेश तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाएगा अगर तुम उससे ये चाहते हो। इसे आप ऐसे भी कह सकते हैं कि अगर तुम चाहते हो कि मेरा पड़ोसी रमेश तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाए तो वो तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाएगा। सिक्स्थ पार्ट में हमें दिया गया है डोंट ईट इट डैश. तो इसके आंसर में यहां पर हम लिखेंगे if you don't want to. अब हम इसे ऐसे पढ़ेंगे, don't eat it if you don't want to. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि इसे मत खाओ अगर तुम नहीं चाहते हो। इसे आप ऐसे भी कह सकते हैं कि अगर तुम नहीं चाहते हो तो इसे मत खाओ। आई होप स्टूडेंट्स आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.